डेट है आज की 16 APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल एडीबी के एक प्रोजेक्शन के बारे में। एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने घोषणा करी है कि इंडिया की जो जीडीपी हो सकती है वो सात परसेंट हो सकती है। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे कि एशियन डेवलपमेंट बैंक क्या है और इस ग्रोथ रेट के बारे में इसका जो अनुमान है इसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल में। पहला जो हमारा आर्टिकल है सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट से संबंधित है। क्या है सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट? जजमेंट ये एक सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर कोई भी जो एमएलए है या फिर एमपी है, कोई भी चुनाव लड़ता है कैंडिडेट, उसको क्या होता है, अपना जो घोषणा पत्र होता है ना, घोषणा पत्र में सारी डिटेल भरनी होती है। किस प्रकार की डिटेल? कि उसके पास कितनी संपत्ति है, उस पर कितने केस चल रहे हैं, उसकी क्या प्राइवेट प्रॉपर्टी है, वो सारी है ना, वो घोषणा पत्र में बताना होता है। बट सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कुछ ऐसी चीज़ें हैं वो नहीं बता सकता, जैसे कोई छोटी प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू ज़्यादा नहीं है। अगर कोई एम एल एम पी के चुनाव लड़ रहा है, उसके पास में दस रुपये का कोई खिलौना है, अब इसका वो ब्यौरा नहीं भी देना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो एक आपराधिक गतिविधि नहीं मानी जाएगी, भ्रष्टाचार नहीं माना जाएगा। ऐसा किसने? सुप्रीम कोर्ट ने कहा। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें जिसका है ना पब्लिक मैटर में कोई इंटरफेयर नहीं हो, यानी कि कोई एम एल ए या एम पी का चुनाव लड़ रहा है, प्रत्याशी है, अगर वो ऐसी जानकारी है जिस जानकारी से पब्लिक मैटर में कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, मतलब आम जनता पर उसका कोई असर नहीं हो रहा है, तो वो ऐसी जानकारी है वो छुपा भी सकता है, क्योंकि उनकी भी निजता का अधिकार है, उनकी राइट टू प्राइवेसी है, तो उस प्राइवेसी के अधिकार के तहत वो अपनी निजी जानकारी है वो छुपा सकता है अगर उसका कोई असर पब्लिक लाइफ में नहीं पड़ रहा है तो। इस प्रकार का कहना है सुप्रीम कोर्ट का। तो क्या हुआ, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में जो विधानसभा के विधायक थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दर्ज की थी और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था उम्मीदवारों को अपनी की गोपनीयता का अधिकार है, अगर वो गोपनीयता का अधिकार है, उच्च मूल्य की कोई संपत्ति है उसको छोड़ के बाकी संपत्ति है उसका खुलासा नहीं करे तो कोई जरूरी नहीं है। अब एक संपत्ति होती है चल संपत्ति जिसे मूवेबल प्रॉपर्टी कहा जाता है, एक होती है इमूवेबल। अब मूवेबल कौन सी होती है, इमूवेबल कौन सी होती है? मूवेबल का मतलब है ऐसी संपत्ति है जिसका आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है, जैसे वॉच है, जैसे लैपटॉप है, जैसे आपके कोई आभूषण वगैरह गहने वगैरह वो है, कार है, ये सारी जो है ना ये मूवेबल संपत्ति, यानी कि इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। दूसरी होती है इमूवेबल। इमूवेबल ऐसी होती है जैसे घर, घर है, घर को आप दूसरी जगह नहीं ले जा सकते हो, जैसे आपकी कोई दुकान है, जैसे कोई आपका अपार्टमेंट है, ठीक है, इनको एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते हो, बिल्डिंग वगैरह को। ये आती इमूवेबल में। अब ये जो है ना हमारे पास एक अधिनियम है, कौन सा है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट। इसकी कुछ धारा हैं जो मूवेबल और इमूवेबल संपत्तियों के बारे में, ब्यौरे के बारे में कुछ बताती है कि कौन कौन सी मूवेबल संपत्तियां हैं जिनका ब्यौरा देना जरूरी है, कौन सी इमूवेबल संपत्तियां हैं जिनका ब्यौरा देना जरूरी है या जरूरी नहीं है, इनके बारे में बताता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट।
तो ये जो एक्ट है ना, इसकी धारा है टू नाइन, इसके अकॉर्डिंग कुछ संपत्ति जैसे कि लकड़ी, फसलें, ये जो घर है, घास है, फल है, ये सारी सारी संपत्तियाँ ये मूवेबल में आती है, इनको आसानी से बांटा जा सकता है। फिर इमूवेबल में, इमूवेबल में घर है, दुकान है, ये भी इस एक्ट की कुछ धारा में बताया गया है कि कौन कौन सी संपत्तियाँ है वो इमूवेबल में आएगी, इनका वर्णन इस अधिनियम में किया गया है। ठीक है जी। अभी जो पेड़ पौधे होते हैं ये भी इमूवेबल संपत्ति के अंतर्गत आते हैं। वसीयत, अब ये जो इमूवेबल संपत्ति होती है इसको अगर आप किसी को देना चाहते हो, जैसे घर किसी को देना है, किसी के नाम पर करवाना है, तो इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। ठीक है, इसके लिए हस्तांतरित ऐसे नहीं कर सकते, इसको हस्तांतरित करने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, वसीयतनामा बनाना पड़ेगा। इसको आप पेन किसी को ऐसे दे सकते हो, घर थोड़े ना ऐसे दे सकते हो, ऐसे देने के लिए वसीयतनामा करवाना पड़ता है। अब रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के तहत कौन कौन सी घोषणाएं करनी पड़ती है, घोषणा करने के लिए इस अधिनियम में पूरा वर्णन किया गया है, क्या क्या घोषणा करनी पड़ती है। तो इस अधिनियम के अंतर्गत अगर कोई भी चुनाव लड़ना चाहता है तो उसको है ना अपनी संपत्ति है, उनके कौन कौन से अपराध किए हैं, मतलब क्राइम किए, उनके रिकॉर्ड है, उनसे कौन कौन मांग रहा है, ये सारी जो जानकारी उनकी शिक्षा है, सारी जानकारी है वो उस हल्फनामा जो होता है, जो ऐसा पेपर होता है, पेपर में सबमिट करवा के कलेक्टर के पास जमा करवाना जरूरी है। उसके बाद में चुनाव के बाद में घोषणा है, चुनाव के बाद में अगर कोई सांसद है, मतलब एमपी है, ठीक है, कोई एमएलए है तो वो विधानसभा का जो अध्यक्ष होगा, एमपी है तो वो लो संसद का जो अध्यक्ष है उनके सामने वो जमा करवाएंगे। क्या करवाएंगे, जो भी उनकी जानकारी है वो संसद के लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा के सभापति या विधायक है तो वो विधानसभा अध्यक्ष के सामने सारी जो डिटेल है वो जमा करवानी जरूरी है, उनके सामने रखना जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने बस यही बात करी है, इस अधिनियम का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ऐसी संपत्तियां हैं जिनका कोई असर नहीं पड़ता है तो वो भ्रष्टाचरण नहीं माना जाएगा, वो क्राइम के अंतर्गत नहीं आएगा। कुछ जानकारी है जिनका बड़े असर पर नहीं पड़ता है, जिनका मूल्य कम है तो उसको वो छुपा भी सकता है या फिर नहीं बताए तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इसमें ये तो सारा बता दिया सुप्रीम कोर्ट ने, जैसे कि महंगी घड़ी उसको छुप छुपा नहीं सकते, बट को कम पैसे की घड़ी है उसे छुपा तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बट सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कौन कौन सी जो चीज़ें हैं वो भ्रष्ट आचरण के तहत आती है, ये सारा जो वर्णन किया गया ये इस अधिनियम में दिया गया है। जैसे कि इस अधिनियम का सेक्शन, जैसे कोई भी अधिनियम होता है, कोई भी एक्ट होता है ना, उसके अलग अलग सेक्शन होते हैं। तो इस अधिनियम की धारा है ना 123, इसमें बताया गया है अगर कोई उम्मीदवार है वो गलत सूचना देता है, धर्म के आधार पर विरोध करता है, धर्म के आधार पर कोई भाषण देता है, मतलब सांप्रदायिकता फैलाता है, ठीक है, विरोध फैलाता है, रिश्वत देता है, इस प्रकार के कोई काम करता है तो वो भ्रष्ट आचरण माना जाएगा। साथ ही साथ में झूठे बयान देता है तो भी वो भी भ्रष्ट आचरण माना जाएगा। इसके अलावा उम्मीदवार है वो चुनाव में बाधा डालता है, हस्तक्षेप करता है तो उसको भी भ्रष्टाचार माना जाएगा। किसी समुदाय का बहिष्कार कर रहा है, किसी को धमकी दे रहा है, जातिवाद कर रहा है, इस प्रकार की गतिविधियां भी भ्रष्ट आचरण के तहत आती है। अगर कोई चुनाव में इस प्रकार की गतिविधि कर रहा है उम्मीदवार तो उसका चुनाव है वो रद्द हो जाएगा, उसका उम्मीदवार है वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। ये पूरा इस अधिनियम में लिखा गया है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट के बारे में। तो ग्लोबल हेपेटाइटिस बी की रिपोर्ट आई, सॉरी ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट 2024 आई है। इसके बारे में कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है जो मैं पॉइंट वाइज बताऊंगा। पहला पॉइंट, इस रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है? वैश्विक हेपेटाइटिस रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO द्वारा इसे रिलीज किया जाता है। पहला पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरी बात, हेपेटाइटिस कहते किसे, कौन सी बीमारी को हेपेटाइटिस कहा जाता है, इसकी डेफिनेशन क्या है, परिभाषा क्या है। यकृत, हेपेटाइटिस का मतलब होता है यकृत, यकृत का मतलब होता है लीवर, लीवर में सूजन आना हेपेटाइटिस है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है hepatitis inflation in liver, liver में जो इन्फ्लेशन होता है उसे हेपेटाइटिस कहा जाता है। तो यकृत में सूजन आना हेपेटाइटिस कहलाता है। अब हेपेटाइटिस अल्पकालिक भी हो सकता है, कम समय के लिए भी हो सकता है, दीर्घकालिक यानी लॉन्ग टाइम के लिए भी हो सकता है। हेपेटाइटिस के कारण और प्रकार पहले देख लेते हैं, प्रकार कौन कौन से प्रकार होते हैं, पहले कारण देख लेते हैं। कारण बात करें तो वायरल हेपेटाइटिस, वायरल होता है जो कि वायरल से फैलता है, मतलब वायरल इन्फेक्शन, वायरस वगैरह उससे फैलता है। दूसरा होता है एल्कोहलिक हेपेटाइटिस, एल्कोहलिक कौन कौन से होते हैं, जो एल्कोहल के कारण फैलते हैं। फिर होता है टॉक्सिक यानी विषाक्त, जो कि जहर है, रसायन वगैरह इनसे फैलता है। फिर ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस, जो शरीर की ऑटो इम्यून सिस्टम होता है वो नष्ट हो जाने से होता है। तो ये कुछ इसके कारण थी। अब बात कर लेते हैं हेपेटाइटिस के प्रकार। तो hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D, E, ये पांच प्रकार के होते हैं। अब इन पांच में ज़्यादातर तो डिफरेंस नहीं है, मोस्ट मोस्ट तो सिमिलरिटी, बस थोड़ा बहुत डिफरेंस है, वो भी हम देख लेते हैं। अब क्या डिफरेंस है, डिफरेंस सिंपल सी चीज़ है, आपको यहाँ समझ में आ जाएगा। हेपेटाइटिस ए सबसे पहले किससे होता है, ये ओरल, मतलब कुछ चीज़ ऐसी है जो खाने से भी हो सकता है, कुछ आप ऐसी गलत चीज़ों का सेवन करोगे उससे भी हो सकता है, ब्लड के टच में से भी आने हो सकता है। तो इसमें ये डिफरेंस है कि ओरली भी हो सकता है, ब्लड के टच में आने से भी हो सकता है। क्या होता है इसमें, इसमें बुखार आता है, ठीक है, दर्द होता है, ये सारी बीमारियां होता है। ये कॉन्टिजिनियस यानी संक्रामक है, एक आदमी के दूसरे आदमी अगर टच में आ जाएगा तो ये हेपेटाइटिस ए हो जाएगा, ठीक है। फूड पॉइजनिंग है, वैक्सीन वगैरह है, उनसे होता है। अब इसकी वैक्सीन अवेलेबल है, विटामिन सो हेपेटाइटिस ए है, इसकी वैक्सीन अवेलेबल है, इसका प्रिवेंट भी किया जा सकता है, तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। दूसरा हेपेटाइटिस बी, ये कैसे होता है, ये ब्लड के कॉन्टेक्ट में आने से, किसी भी व्यक्ति के लार वगैरह है, ब्लड है, उसके कॉन्टेक्ट में आओगे तो हो जाएगा हेपेटाइटिस बी। अब इसकी वैक्सीन भी बी की अवेलेबल है और बी है उसका प्रिवेंट भी कर सकते हो। बी में क्या क्या होता है, बी में पेट दर्द होता है, बुखार आता है, वो हेपेटाइटिस बी में होता है। हेपेटाइटिस सी, सी कैसे होता है, सी होता है ब्लड से, मतलब किसी का ब्लड अगर टच में हो जाए किसी भी तरीके से तो उसे ब्लड हो सकता है। बी सी की है ना वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए, सी की वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। फिर हेपेटाइटिस डी, ये भी ब्लड से होता है, मतलब जैसे ये होता है उसी प्रकार, सॉरी जैसे बी होता है उसी प्रकार से डी होता है। ये ओरली भी, ओरली नहीं होता है, ओनली ब्लड से होता है। इसमें क्या होता है, इसमें जिस प्रकार से बी होता है वैसे होता है, इसकी भी वैक्सीन अवेलेबल है। फिर लास्ट में हेपेटाइटिस ई, ये जिस प्रकार से ए होता है उस प्रकार से ई होता है, ये ओरली भी होता है और वैसे भी हो सकता है, ड्रिंकिंग वाटर है, गंदा पानी पीने से उस प्रकार से भी हो सकता है, और इसमें भी बुखार बुखार आता है, इसकी भी वैक्सीन अवेलेबल है। यानी कि सी को छोड़ के सारी वैक्सीन अवेलेबल है, सारी है वो संक्रामक है यानी कंटीजियस है, एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलने वाले हैं, और बाकी हमने देख लिया किस प्रकार से ये फैलते हैं। तो ये हमारा पूरा हेपेटाइटिस संबंधित यही पूरा इसमें दिया हुआ है, जितना आर्टिकल है उसमें सारे में यही बता दिया किस प्रकार से फैलता है, वैक्सीन भी चलाया जाता है, जीरो से जो पाँच साल के बच्चे हैं उनमें वैक्सीन प्रोग्राम है। अब तो एडल्ट में भी वैक्सीन प्रोग्राम चलाया जा रहा है ताकि हेपेटाइटिस में निदान आ सके। वैक्सीन के बारे में भी हमने बात कर ली। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था हेपेटाइटिस बी के बारे में, सॉरी हेपेटाइटिस रिपोर्ट के बारे में। कौन रिलीज करता है? डब्ल्यू एच ओ रिलीज करता है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है एक रिपोर्ट के बारे में। कौन सी रिपोर्ट है? ये रिपोर्ट है प्लास्टिक आउट सूट डे 2014 की रिपोर्ट है। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि प्लास्टिक ओवरशूट रिपोर्ट रिलीज किसके द्वारा की जाती है। प्लास्टिक ओवरशूट रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? ये की जाती है अर्थ एक्शन के द्वारा रिलीज की जाती है। आपको बस इतना पता होना चाहिए, ज़्यादा इस बारे में जाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट जो रिपोर्ट है वो भी एक रिपोर्ट है। कौन सी रिपोर्ट है? कॉर्पोरेट क्लाइमेट रेस्पॉन्सिबिलिटी मॉनिटर। क्या नाम है इसका? Corporate climate responsibility monitor. इस रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है, इतनी चीज आपको पता होनी चाहिए। New climate institute carbon market watch है, उसके द्वारा रिलीज की जाती है। 2024 में अभी रिलीज की है। उसमें कुछ बातें इन्होंने नोटिस की है। क्या नोटिस की है? पहले तो उत्सर्जन को ट्रैक किया जाना चाहिए, फिर उत्सर्जन जो हो रहा है, एमिशन हो रहा है कार्बन का, उसको कम करना चाहिए। कंपनियों को अपने उत्सर्जन की रेस्पॉन्सिबिलिटी रहनी चाहिए और एक कम करने का प्रयास करना चाहिए। आपको बस इतना ही पॉइंट पता होना चाहिए। Climate corporate climate responsibility monitor, ये रिपोर्ट कौन रिलीज करता है? New climate institute carbon market watch के द्वारा इसे रिलीज की जाती है। बाकी सारे पॉइंट है वो आईपीसीसी वगैरह की जो रिपोर्ट आती है वहां पर मिल जाएंगे, सेम ही पॉइंट इसमें दे रखे हैं, तो ज़्यादा मैटर करता नहीं है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल में। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा मर्सनरी स्पाईवेयर के बारे में। न्यूज़ क्यों है? न्यूज़ में इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। हमारे लिए ये जानना इंपॉर्टेंट है कि मर्सनरी स्पाईवेयर होता है क्या। सबसे पहले मर्सनरी स्पाईवेयर ऐसा होता है जैसे कि आपका ये फ़ोन है, आपका लैपटॉप या कंप्यूटर है, उसमें कोई व्यक्ति है आपकी मर्जी के बिना इनमें बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए इसको हैक कर लेना। मतलब बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए कोई लिंक की सहायता से या किसी और बग्स की सहायता से आपके लैपटॉप या कंप्यूटर को हैक कर लेना मर्सनरी कहलाता है। इसमें क्या होता है, आपकी सारे डेटा वगैरह चोरी हो सकता है। इसके एग्जाम्पल की बात करें, पेगासस है वो मर्सनरी स्पाईवेयर है, ये फिन स्पाई है वो पेगास, यही मर्सनरी स्पाईवेयर है, और गैलीलियो, ये सारे किसके एग्जाम्पल है? ये मर्सनरी स्पाईवेयर के एग्जाम्पल है। तो बस क्या होता है इसमें, सिंपल सी चीज़ है, किसी की उपकरण को हैक करना। कैसे हैक करना? कोई चीज़ इंस्टॉल किए बिना, बिना किसी जानकारी की उसको हैक करना मर्सनरी स्पाईवेयर कहलाता है। और स्पाईवेयर क्या है? सेम स्पाईवेयर है, वही चीज़ है। मालवेयर या सॉफ्टवेयर होता है जिसमें किसी व्यक्ति की बिना किसी इन्फॉर्मेशन के, बिना कोई सॉफ्टवेयर को यूज़ किया, बिना उसकी जानकारी के उसमें हैक कर दे जाना, ये होता है स्पाईवेयर होता है। मतलब बिना जानकारी के, बिना सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किए उसकी जानकारी को चुराना, ये स्पाईवेयर और मर्सनरी स्पाईवेयर के एग्जाम्पल हमने देख लिया। नेक्स्ट है एस एन टी प्रिज्म के बारे में। एस एन टी प्रिज्म क्या है? सबसे पहले इसको किसने बनाया? इसको बनाया जवाहरलाल नेहरू एल्यूमिनियम अनुसंधान विकास डिजाइन केंद्र के द्वारा इसे बनाया गया। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए किसने बनाया। जवाहरलाल नेहरू एल्यूमिनियम अनुसंधान विकास डिजाइन केंद्र, इसके द्वारा बनाया गया है। इसमें क्या होगा, सबसे पहले कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है ये? ये माइनिंग मिनिस्ट्री यानी कि खान मंत्रालय के अंतर्गत आता है। उद्देश्य क्या होगा, जो खान होते हैं, जो माइनिंग्स होती है, उनको किस प्रकार से काम चल रहा है वहां पर, वहां पर उनका प्रसंस्करण कैसे हो रहा है, उनके काम चल रहा है, सही चल रहा है, नहीं चल रहा, रिसर्च सही से हो रही नहीं हो रही है, आईपीआर को ट्रैक करना, ये सारी जो है ना परियोजना, उसके लिए इकोसिस्टम बनाने का काम करेगा एसएनपी प्रिज्म। किसने इसको बनाया, किसको कार्यान्वयन कौन कर रहा है, इसको कार्यान्वयन कर रहा है जवाहरलाल नेहरू एल्यूमिनियम अनुसंधान विकास डिजाइन केंद्र है, उसके द्वारा इसका कार्यान्वयन किया जा रहा है। तो ये दो पॉइंट पता होना चाहिए। सबसे पहले कौन सी मिनिस्ट्री है, खान मंत्रालय। क्या काम करता है, जो जो भी माइनिंग वगैरह होती है उनको ट्रैक करने का काम करता है, उनके लिए इकोसिस्टम बनाने का काम करता है। किसने डेवलप किया है, ये डेवलप किया है जवाहरलाल नेहरू एल्यूमिनियम अनुसंधान विकास डिजाइन केंद्र, इनके द्वारा डेवलप किया गया, इनके द्वारा तैयार किया गया। नेक्स्ट है सेनकाकू आइलैंड के बारे में। न्यूज इंपोर्टेंट नहीं है, इतना पता होना चाहिए सेनकाकू आइलैंड है कहाँ। ये है ईस्ट चाइना सी में। यहाँ पर है चाइना, यहाँ पर है ईस्ट चाइना, यहाँ ईस्ट चाइना सी में लोकेटेड एक द्वीप है, ठीक है। इस पे जापान का भी क्लेम है और चाइना का भी क्लेम है। ये कौन से द्वीप से थोड़ा बहुत दूर है, कौन से द्वीप के, ये अकोनोबो द्वीप है, अकीनाबा द्वीप, वहां से 400 किलोमीटर दूर है। यहाँ का सबसे बड़ा द्वीप ओसुरी द्वीप है, इसे चाइना में दियाओपू द्वीप कहा जाता है। तो क्या पता होना चाहिए इसके बारे में, सेनकाकू द्वीप कहाँ है, सेनकाकू आइलैंड कहाँ है, ये साउथ चाइना सी में, बस इतना पॉइंट पता होना चाहिए। सेनकाकू आइलैंड की लोकेशन आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट वेब थ्री के बारे में। वेब थ्री में भारतीयों की संख्या बढ़ गई है, न्यूज हमारे लिए काम की नहीं है, हमारे लिए काम का है। वेब थ्री होता है क्या, वेब थ्री का मतलब होता है वर्ल्ड वेब वाइब। आपने डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट के बारे में सुना होगा, वर्ल्ड वेब वाइब के बारे में सुना होगा। ये जो वर्ल्ड वेब वाइब है डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट की तीसरी जनरेशन है, मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट ये पहली जनरेशन, उसके बाद में ये जो है ना वेब थ्री, ये इसकी तीसरी जनरेशन है। ये कैसे काम करती, अगर कोई व्यक्ति है उसको खुद का डेटा बनाना है, उसको नियंत्रण करना है, तो किसी मीडिएटर की आवश्यकता नहीं है, वो डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट के थ्रू अपना पूरा डेटा है उसको नियंत्रित कर सकता है। इसके थ्रू क्रिप्टो करेंसी बनाई जाती है, नॉन फंजिबल जो टोकन होते हैं वो इसके थ्रू काम करता है। ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट है ना वेब, ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करती है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होती है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिसमें कई सारे टेक्नोलॉजी के लेयर जुड़े होते हैं। एक टेक्नोलॉजी से दूसरी टेक्नोलॉजी जुड़ी हुई है, फिर दूसरी से तीसरी, ऐसे लेयर के थ्रू जुड़ी होती है, ताकि है ना एक दूसरी को अगर डेटा डिलीट हो जाए तो दूसरे थ्रू से आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो, तो डेटा कभी डिलीट नहीं होता यहाँ पर। तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर काम करती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यूरेशियन उदबिलाव के बारे में। उदबिलाव को इंग्लिश में कहा जाता है ऑटर, ठीक है। तो यूरेशियन ऑटर या यूरेशियन उदबिलाव के बारे में न्यूज में क्यों है कि महाराष्ट्र का सतपुड़ा जो टाइगर रिजर्व है वहां पर पाई गई है। पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए कहां पर है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, मध्य प्रदेश में, ठीक है। यहाँ पर पाई पाई सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में, पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उदबिलाव की प्रजाति के बारे में बात करें तो यहाँ पर इसकी दो प्रजातियां होती है, कौन कौन सी, स्मूथ कोटेड यानी चिकनी बाल वाला उदबिलाव, दूसरा होता है एशियन छोटे पंजे वाला उदबिलाव या ओटर, ठीक है। दो प्रजातियों के बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। उसके बाद में उदबिलाव के बारे में बात करें, आईयूसीएन नियर थ्रेटेंड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन की शेड्यूल वन में, साइट की शेड्यूल वन में है, सॉरी अपेंडिक्स वन में। तो ये तीन पॉइंट। आई I am जो आई सी एन का है ये आपको पता होना चाहिए। आई सी एन की ये नियर थ्रेटन कैटेगरी में आता है, ये आपको पता होना चाहिए। कहाँ कहाँ पर मिलता है ये? यूरोप है, एशिया, अफ्रीका में। भारत में कहाँ पर? भारत में नॉर्थ है, नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिल जाता है, साउथ के कई रीजन में भी देखने को मिलता है। शरीर भूरे कलर के इस पर रंग होता है, जालीदार पैर होते हैं इसमें, जल में रहने के लिए छोटे कान नाक होते हैं और जलीय जीव के अनुकूल ये रह सकता है। तो ये हमारा था ऊदबिलाव के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में, क्लस्टर विकास प्रोग्राम के बारे में और एक सुरक्षा पोर्टल के बारे में। तो क्लस्टर विकास प्रोग्राम क्या है, इसके तहत क्या होता है, इसके तहत जो बागबानी किसान होते हैं तो उनको सब्सिडी देने का काम, मतलब जो क्लस्टर विकास कार्यक्रम है इसके तहत क्या होती है, सब्सिडी दी जाती है। किनको सब्सिडी दी जाती है? किसानों को सब्सिडी दी जाती है ये कार्यक्रम के तहत। और ये कार्यक्रम ये केंद्रीय सेक्टर योजना है, यानी कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। किसके द्वारा चलाई जा रही है? ये राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड है उसके द्वारा चलाई जा रही है। तो कुछ पॉइंट पता होना चाहिए। सबसे पहले ये केंद्रीय सेक्टर की स्कीम है, क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम कौन चला रहा है? नेशनल बागबानी बोर्ड के द्वारा इसे चलाई जा रही है। दूसरा पॉइंट आपको पता होना चाहिए क्या किया जाता है, किसानों को सब्सिडी दी जाती है। तीन पॉइंट आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में बात करते हैं सुरक्षा पोर्टल की। तो सुरक्षा पोर्टल में क्या होता है, फुल फॉर्म आपको याद रखने की आवश्यकता है नहीं इसकी, आपको पता हो जाना है कि सिर्फ सुरक्षा पोर्टल में होता क्या है। तो सुरक्षा पोर्टल के माध्यम से सब्सिडी दी जाती है, किसानों को सब्सिडी दी जाती है, उनके बैंक खातों में डायरेक्ट सब्सिडी दी जाती है। ये एनपीसीआई के जो रुपे कार्ड है उसके थ्रू ये काम करता है, उसके वाइचर के रूप में काम करता है और उसके थ्रू सब्सिडी दी जाती है। इसमें क्या होता है, किसानों के सारे डेटा होते हैं, जो हमारा आधार कार्ड होता है उसके साथ ये सत्यापित होता है, जियो टैगिंग होती है और जियो फेसिंग होती है, उसके थ्रू है ना किसानों को सब्सिडी दी जाती है। तो सुरक्षा पोर्टल एक पोर्टल है जिसके थ्रू सब्सिडी दी जाती है। और जो क्लस्टर विकास कार्यक्रम है इसके, इसके द्वारा, ये तो एक योजना है और वो एक पोर्टल है, तो उनके दोनों के माध्यम से ये दी जाती है। किसानों, वेंडर है, एजेंसी इन सबको काम करता है, इनके लिए सुरक्षा पोर्टल काम करता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल हुआ सुरक्षा पोर्टल के बारे में। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो है एफ एस आई बी के बारे में। एफ एस आई बी के बारे में क्यों न्यूज़ में, न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, बट आप थोड़ा बहुत पता होगा। संजय शुक्ला है, उनको नेशनल हाउसिंग बोर्ड के नए निर्देशक के रूप में सिफारिश की दी है। किसने दी है? एफ एस आई बी ने। तो आपको पता चल गया कि एफ एस आई बी करती क्या है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसे एफ एस आई बी की स्थापना कब की गई थी। एफ एस आई बी की स्थापना की गई थी 2022 में। क्यों की गई थी? इससे पहले क्या था, बैंक बोर्ड ब्यूरो था। अब ये बैंक बोर्ड ब्यूरो क्या करता था, सेम जो एफ एस आई बी करता है, बट थोड़ा एडवांस लेवल पे नहीं करता था, थोड़ा कम लेवल पे करता था। जो भी बड़ी बड़ी संस्थाएं होती है, जो गवर्नमेंट की बड़ी बड़ी संस्था है ना, जो भी पब्लिक सेक्टर की है, जैसे कि पब्लिक सेक्टर की बैंक है, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, वित्तीय संस्थान है, उनके लिए बड़े कर्मचारी वगैरह होते हैं ना बड़ी पोस्ट पर, उनकी नियुक्ति के लिए सिफारिश करने का काम करता था बैंक बोर्ड ब्यूरो। तो अभी ये बैंक बोर्ड ब्यूरो उसके स्थान पर लाया गया है वित्तीय सेवा संस्था ब्यूरो, मतलब एफ एस आई बी लाया गया, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट ब्यूरो है वो लाया गया था, फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो है वो लाया गया, एफएसआईबी लाया गया। सेम काम यही करेगा। इसकी स्थापना 2022 में की गई थी। कौन किसके तहत ये आता है? ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक डिपार्टमेंट आता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट, उसके तहत आता है, मतलब वित्त मंत्रालय के अंतर्गत वित्तीय सेवा विभाग आता है, उसके अंतर्गत ये काम करता है। तो दो कुछ पॉइंट आपको याद रखने हैं इसके बारे में। सबसे पहले स्थापना 2022 में किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री में। कौन से डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है? वित्तीय सेवा विभाग के अंतर्गत आता है। और सचिव होता है और पांच अधिकारी होता है। काम क्या करता है? जितने भी बड़े बोर्ड होते हैं उनके अधिकारियों की नियुक्ति करने के लिए नाम सजेस्ट करता है। कौन कौन से? जैसे पब्लिक सेक्टर की बैंक है, एसबीआई वगैरह वो है, और पब्लिक सेक्टर के इंस्टीट्यूट है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है ना, वो उनके लिए भी सजेस्ट करता है। बीमा कंपनियां है ना, ठीक है, उनके लिए भी ये जो बड़े अधिकारी होते हैं उनको नाम को सजेशन देने का काम करता है और उनको सलाह भी देने का काम करता है। तो एफएसआईबी क्या करता है? एफएसआईबी बड़े जो बैंक होते हैं, बड़े जो भी संस्था होते हैं, उनके लिए अधिकारी होते हैं, उनके नाम सजेस्ट करने का काम करता है एफएसआईबी। थोड़ा बहुत याद रखना इसके बारे में, सिंपल सा काम है। बड़े बैंकों में बड़ी जो भी, जैसे कि मान लो आप आईसीआईसीआई है, मतलब ये तो प्राइवेट कंपनी होगी, ऐसी कोई अगर गवर्नमेंट एसबीआई मान लो, तो एसबीआई में बड़े कोई बोर्ड अधिकारी वगैरह होंगे, उसकी नियुक्ति है वो वित्तीय सेवा संस्था के द्वारा की जाएगी। तो ये आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो बाओबाब वृक्ष के बारे में। एक ट्री है, ये ट्री कहाँ पर देखने को मिलती है? ये ट्री देखने को मिलती है भारत के कुछ रीजन में देखने को मिलती है, और वैसे ये देखने को मिलती है ब्राजील वगैरह में, मेडागास्कर, अफ्रीका, वहाँ देखने को मिलती है। तो ग्लोबल सोसाइटी है, इन्होंने इस ट्री को पुनर्जीवित करने का प्रयास शुरू किया है। अब इसके बारे में बात करें तो इस 20 फीट से 100 फीट तक लंबे हो सकते हैं। तड़ा तना इनका जो होता है ना, ये काफ़ी चौड़ा होता है। ये एक जीवित प्राणी की बातें होती है, और ये प्राणपाती यानी कि डेसिडियस वृक्ष होते हैं, यानी कि इनके जो पत्तियाँ होती है वो गर्मियों के टाइम में झड़ जाती है। ये वृक्ष होते हैं ना, ये मध्य प्रदेश में भी देखने को मिले हैं। ये उल्टे वृक्ष के समान होते हैं। उल्टे वृक्ष मतलब इनको उल्टे वृक्ष इसलिए कहा जाता है, इनकी पत्तियां होती है ना वो झड़ जाती है, तो ऐसे लगता है कि जड़ें वो ऊपर आ गई है, इसलिए उनके उल्टे वृक्ष भी कहा जाता है। तो बाओबाब वृक्ष के बारे में आपको पता होना चाहिए। भारत में मध्य प्रदेश को देखने को मिला है। ये डेसिडियस फॉरेस्ट को का पार्ट है, लंबे चौड़े वृक्ष होते हैं। थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा तो आप इसके बारे में आंसर दे दोगे। और यूज देख लो, यूज क्या होता है इसका? छाल के रेशे का उपयोग रस्सी बनाने में, कपड़ा है, वाद्य यंत्र मतलब साउंड सिस्टम वगैरह होता है ना, वो बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट पर्सन इन न्यूज में है महात्मा ज्योतिराव फूले के जी के बारे में। क्यों न्यूज में अभी इनकी जयंती थी तो यहाँ पर प्रधानमंत्री जी द्वारा इनको श्रद्धांजलि वगैरह दी गई थी, इसलिए न्यूज में। जन्म कब हुआ था? अठारह सौ सत्ताईस में। कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था। क्या क्या काम किया था इन्होंने? इन्होंने महाराष्ट्र में समाज सुधार का काम किया था। ये एक टीचर हैं, शिक्षाविद थे और सामाजिक न्याय के समर्थक थे। इनके योगदान के बारे में बात करें तो इन्होंने सावित्रीबाई फुले जी है, इनकी मदद से यहाँ पर बालिका विद्यालय स्टार्ट किया था 1848 में। महाराष्ट्र में इन्होंने जो गर्ल्स होते हैं उनके लिए स्कूल बनाने का काम किया था। फिर इन्होंने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी अठारह में, और भी कई सारे प्रयास किए गए थे। ये है जो साहसिक है, गुलामगिरी है, वो कई सारे इनके द्वारा कृतियाँ भी लिखी गई थी। तृतीय तन, गुलामगिरी, सचेकारता, ये सारी लिखी गई थी। करुणा, साहस और मानवतावाद के मूल्य ये इनके द्वारा दी जाती है। तो ज्योतिराव फुले जी के बारे में आपको पता होना चाहिए। सावित्रीबाई फुले इनकी पत्नी थी, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट है, ये मेंस का कुछ आर्टिकल है, इसमें क्या कहा गया है, इसमें सिंपल सी बात की गई है कि भारत ने कहा है कि चीन है जिस प्रकार से हमारे साथ बर्ताव करेगा रिश्ते उसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे, तो दोनों को संयम बरतने की आवश्यकता है। तो मेंस के कुछ पॉइंट है एडिटोरियल में आप देख सकते हो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो दिल्ली मतलब हाईकोर्ट है उनके द्वारा कुछ जजमेंट दी गई है, किसके संबंधित दी गई है, ये असोला भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में दी गई है। तो हम असोला भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले असोला भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, ये दिल्ली में स्थित है। दिल्ली भी और हरियाणा है, राजस्थान इसकी बॉर्डर पर स्थित है। बत्तीस किलोमीटर में ये फैली हुई है। और ये जो दिल्ली रीजन मतलब जो अरावली रीज है वहाँ तक ये इसका हिस्सा है, मतलब दिल्ली रीज और जो अरावली है उसका हिस्सा है। जो राजस्थान के सरिस्का टाइगर रिजर्व है उसका भी एक पार्ट के रूप में काम करता है। यहाँ पर वनस्पति किस प्रकार की है, यहाँ पर ट्रॉपिकल यानी कि उस उष्णकटिबंधीय कांटेदार, कांटेदार मतलब कांटे वाले जो वनस्पतियाँ होती वहाँ वो देखने को मिलती है। पौधे में कांटे देखने को मिलती है, ये जेरोफाइटा भी देखने को मिलती है। यहाँ कुछ जो भी वाइल्ड लाइफ होती है ना, जैसे कि कुछ जीव वगैरह पाए जाते हैं, कौन कौन से, गोल्डन जेकल्स है, हाइना है, इंडियन शाही है, सिवेट, जंगली बिल्लियाँ है, सांप है, ये सारी यहाँ पर देखने को मिलती है, नेवले वगैरह। तो असोला भाटी, असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो दिल्ली में है। तो ये आपके बारे में इसको पता होना चाहिए, दिल्ली में यहाँ पर स्थित है और क्या क्या चीज़ें पाई जाती है वो हमने देख लिया। नेक्स्ट जो आर्टिकल है पर्सन एंड न्यूज से संबंधित ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। सिमन हैरिस है वो आयरलैंड के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर बन गए। आयरलैंड की हमने कल लोकेशन देख ली थी, ऊपर है इंग्लैंड, यहाँ पर आयरलैंड है और ये आयरलैंड का ये हिस्सा है वो इंग्लैंड का पार्ट है। तो ये थोड़ा बहुत आयरलैंड के बारे में आपको पता होना चाहिए, हमने कल इसकी लोकेशन देख ली थी। नेक्स्ट है वो एडीबी ने सात परसेंट भारत के ग्रोथ रेट के बारे में कहा है। इन्होंने कहा है कि कुछ सेक्टर में भारत अभी भी ध्यान देने की आवश्यकता है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो बूस्ट होगा, सर्विस सेक्टर है वो भारत जैसे काम कर रहा है तो सात परसेंट इसकी ग्रोथ हो सकती है। ये बात की गई है एडीबी के बारे में। एडी के बारे में बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक की, इसकी स्थापना उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में 1966 में हुई थी, ठीक है। ये एशिया में इसके मेंबर कितने हैं, इसके मेंबर है सिक्सटी एट, अड़सठ इसके मेंबर है, ठीक है। मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर मलिना, मनीला फिलीपींस में है। इसके पांच बड़े शेयर धारक, शेयर होल्डर के बारे में आपको पता होना चाहिए कौन कौन से शेयर होल्डर है। जापान, अमेरिका, देखो ये चीज है ना याद होनी चाहिए। क्यों याद होनी चाहिए, ऐसे क्वेश्चन आ गया ना कि यानी इसमें है वो देश भाग नहीं है, जैसे एशिया को छोड़ के कोई और देश इसका भाग नहीं है, कोई और इसके देश सदस्य नहीं है, तो हाँ एशिया को छोड़ के और देश भी इसके सदस्य है। जैसे जापान है वो तो एशिया का पार्ट है, बट अमेरिका एशिया का पार्ट नहीं, तो अमेरिका सबसे बड़ा देखो शेयर होल्डर भी है, सबसे बड़ा शेयर होल्डर जापान है, सेकंड नंबर पर अमेरिका है। तो ये भी बात आपको पता होना चाहिए, एशिया के अलावा भी अन्य देश भी इसके पार्ट है, ठीक है। तो पहला पॉइंट आपको ये याद होना चाहिए। अमेरिका इसका सेकंड लास्ट शेयर, शेयर होल्डर है, सबसे बड़ा कौन सा, जापान है। फिर चाइना, फिर इंडिया, फिर ऑस्ट्रेलिया है। तो ये देख लो ऑस्ट्रेलिया भी इसका पार्ट है, इसका मतलब है एशिया के बाहर के देश भी है। राष्ट्रपति कौन है ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य सिंपल है, सामाजिक आर्थिक विकास को प्रमोट करता है, मतलब एशिया में सामाजिक और आर्थिक विकास होते हैं उसको बढ़ावा देने का काम करता है, समावेशी वगैरह को बढ़ावा देने का काम करता है। सिंपल सी चीज़ है, इसको याद नहीं रखोगे तो चलेगा, बस इतना याद होना चाहिए कि एशिया में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने का काम करता है। रिपोर्ट कौन सी रिलीज की जाती है? एशियाई आउटलुक, एशिया विकास आउटलुक रिपोर्ट, एशियाई विकास आउटलुक रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती है। तो सिंपल चीज़ें पता होनी चाहिए। स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में, मेंबर अड़सठ प्लस है, मनीला फिलीपींस में इसकी हेडक्वार्टर है। शेयरधारक पहला जापान, फिर अमेरिका, फिर भारत, चीन और ऑस्ट्रेलिया ये है। भारत एशिया के अलावा भी इसके देश है वो मेंबर है। उद्देश्य सामाजिक आर्थिक विकास प्रमोट करना कहाँ पर? एशिया में। और रिपोर्ट कौन सी रिलीज की जाती है? एशिया विकास आउटलुक रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती है। ये कुछ कंपेरिजन भी दिया गया कुछ इंस्टीट्यूशन में, जैसे कि वर्ल्ड बैंक स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस में, आईएमएफ उन्नीस सौ चौवालीस में, एशियन डेवलपमेंट बैंक उन्नीस सौ छियासठ में और आईआईबी उन्नीस सौ पंद्रह में। मेंबर कितने हैं? एक सौ अट्ठासी है, एक सौ अट्ठासी, सिक्सटी सेवन है और फिफ्टी फाइव है, थोड़ा इससे ज़्यादा भी है। और यूएसए वो सबसे बड़ा शेयर होल्डर है, आईएमएफ में यूएसए, यहाँ पर एडी में जापान सबसे बड़ा शेयर होल्डर है और आईआईबी यहाँ पर चाइना सबसे बड़ा शेयर होल्डर है। काम क्या करता है? ये पॉवर्टी को कम, गरीबी को कम करने का काम करता है। ये सस्टेनेबल करता है किसको? स्टेबलिश को, जो मॉनेटरी वित्त होता है उसको स्टेबल करने का काम करता है कि पूरा देश है वो स्थिरता से काम कर सके। ये गरीबी कम करता है एशिया में, ठीक है, और आर्थिक और सामाजिक सुधार करने का काम करता है। ये क्या करता है? एशिया में इंफ्रास्ट्रक्चर जो गैप है उसको दूर करने का काम करता है। ये चीज़ आपको याद नहीं रखनी, ये चीज़ याद रखने की आवश्यकता नहीं है। वीटो पावर इसमें वर्ल्ड बैंक में यूएस के पास में, आईएमएफ में यूएस के पास में, और एडी में वीटो पावर होता नहीं है। और आई आई ए आई बी है ना, ये चाइना के पास में। Headquarter World Bank Washington, IMF Washington, ADB Manila, और जो आईआईबी है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है उसका है कहाँ पर है? बीजिंग चाइना में। तो Asian development outlook report release की जाती है किसके द्वारा? हमने बात की थी एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा रिलीज की जाती है। इसका भी थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए। ये यूपीएससी ने इस प्रकार से देखो क्वेश्चन भी पूछा था। अब इसके बारे में आप आंसर देने की कोशिश कर सकते हो। सबसे पहले इसमें क्या पूछा है, कौन सी स्टेटमेंट इसके संबंधित सही है। तो पहली बात करी गई है, आपको इस बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है कि मेंबर कितने, ये आपको पता नहीं है। आपको ये पता है होगा ना चाहिए एशिया के बाहर इसके देश सदस्य नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी क्योंकि अमेरिका इसका है, ऑस्ट्रेलिया सदस्य है। तो तीन जहाँ देखे उसको हटा दो, तो तीनों चले जाएंगे तो पहला आंसर एक ही बचेगा। ठीक है, भारत सबसे बड़ा शेयर होल्डर है, ये हमने ये भी देखा था, जो भारत सबसे बड़ा शेयर होल्डर है नहीं, तो ये देख लिया था, तो पहला स्टेटमेंट इसमें करेक्ट हो जाएगा। ठीक है जी, तो ये हो गया इसके बारे में। इसके बारे में कुछ और क्वेश्चन दे रखे हैं, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो किससे संबंधित है? ये सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट से संबंधित है। सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट किससे संबंधित दिया था? क्यूरेटिव पिटीशन से संबंधित दिया था। और क्यूरेटिव पिटीशन के बारे में हमने कल देखा था, तो हमने देखा था कि ये कैसे दी जाती है, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए, कल का आप लेक्चर देख सकते हो।
रूपा हुर्रा केस था, फिर यूनियन ऑफ इंडिया केस था ना, उसमें भी क्यूरेटिव पिटीशन दी गई थी। निर्भया केस था, उसमें भी क्यूरेटिव पिटीशन से थ्रू जजमेंट दिया गया था। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक होती है रिव्यू पिटीशन, एक होती है क्यूरेटिव। रिव्यू क्या यानी कि पुनः इसकी जांच करना, और क्यूरेटिव पिटीशन यानी कि सुरक्षात्मक आखिरी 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 उपाय। तो रिव्यू पिटीशन क्यों जारी की जाती है? अगर लगता है कि कोई गलती की गई है तो इसे री एग्जामिन करने के लिए, पुनः देखने के लिए रिव्यू पिटीशन होती है, और क्यूरेटिव पिटीशन होती है वो आखिरी उपाय है। ठीक है, क्यूरेटिव पिटीशन है वो अधिकार नहीं है। इसे सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल एक सौ सैंतीस के तहत जारी करता है। मतलब सुप्रीम कोर्ट है वो पूर्ण न्याय के लिए जारी करता है, आपका अधिकार नहीं है कि आप क्यूरेटिव पिटीशन के लिए मांग कर सको, बट रिव्यू पिटीशन है वो अधिकार है सुप्रीम कोर्ट के बारे में। इसके पास में सुप्रीम कोर्ट आप हैं जा सकते हो रिव्यू पिटीशन के लिए। इसे फाइनली रिसोर्स नहीं है, इसके लिए जा सकते हो, ये फाइनली रिसोर्स के रूप में काम करता है। तो क्यूरेटिव पिटीशन के बारे में पता होना चाहिए और रिव्यू पिटीशन के बारे में भी पता होना चाहिए। ये देखो यहाँ पर दी रखे भोपाल के गैस ट्रेजेडी से संबंधित क्यूरेटिव पिटीशन दर्ज की गई थी, तो ये पूरा आर्टिकल क्यूरेटिव पिटीशन से संबंधित था। फिर ये मेडिकल डिवाइस से संबंधित आर्टिकल है, ये मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। इसे आप देख सकते हो कि देश में है ना जो ये मेडिकल डिवाइस होते हैं उनमें भी है ना हैकिंग वगैरह होने को देखने को मिली है, रैंसमवेयर देखने को मिली है, तो इसके थ्रू है ना ये जो रिपोर्ट है उसको बदला भी जा सकता है। तो ये सारा खतरा देखने को मिल रहा है। साइबर सिक्योरिटी से संबंधित इसको मेन मेंस में आप यूज कर सकते हो। साइबर सिक्योरिटी है वो मेडिकल के लिए भी दिक्कत कर सकती है, तो मेडिसिन सेक्टर में भी ये दिक्कत कर सकती है, इसे मेंस में यूज कर सकते हो। काफ़ी अच्छा पॉइंट है, इसको मेंस में भी यूज कर सकते हो कि साइबर सिक्योरिटी के नुकसान क्या क्या हो सकते हैं। उसके बाद में बाबा बोस ट्री, ये ट्री है, इसके बारे में हमने अभी देख लिया था। तना चौड़ा होता है, सौ मीटर ऊपर होता है, मध्य प्रदेश में देखने को मिला है। सर्दियों में, गर्मियों के टाइम में जो पत्ते झड़ जाते हैं, उल्टा पेड़ कहा जाता है, कहाँ का देखने को मिलता है, इसके बारे में हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ये क्वेश्चन भी इसके संबंधित है, ये भी आप देख सकते हो। फिर आईएमएफ ने कुछ वार्न किया है कि कुछ पहले पॉलिसी मेजर लेने की जरूरत है, तो ये मेंस का टॉपिक है, इसके आप मेंस के एडिटोरियल वहां पर देख सकते हो। फिर एक रैंकिंग से संबंधित आर्टिकल है, क्या है, जेएनयू है वो हाईएस्ट रैंकिंग आई है इसकी, सिक्सटी नाइन्थ पोजीशन आई है पाँच सौ में से, टॉप फाइव हंड्रेड में से सिक्सटी नाइन रैंकिंग आई है जेएनयू की। कौन सी रैंकिंग आई है, किसने निकाली है रैंकिंग, ये निकाली गई है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इसके द्वारा निकाली गई है। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया, ज़्यादा ये रिपोर्ट जो भी होती है उनके बारे में ज़्यादा याद नहीं रखना, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिपोर्टें आती है और इतनी सारी आपको रिपोर्ट होगी नहीं याद। बस थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि रिपोर्ट कौन रिलीज करता है और इसमें क्या क्या बातें की गई है। भारत के ये ये इंस्टीट्यूट है, इन्होंने टॉप किया, ये रैंक मिली है इनको, जेएनयू बीस है, ये बाईस है, तो ये पता होना चाहिए। बाकी ज़्यादा इसके बारे में आइडिया रखने की जरूरत नहीं है कि इसको कौन क्या है, क्या क्या रैंक मिली है, इतना नहीं होना चाहिए, क्योंकि इतना सारा याद रहेगा नहीं आपको। बस इसे कौन है, क्यूएस संशोधित रिकॉर्ड होती है, इसको कौन रिलीज करता है, बस थोड़ा बहुत आइडिया है तो आप इसके बारे में बता सकते हो। तो आज की डिस्कशन में था इतना ही, ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे और कुछ आर्टिकल थे उनमें थोड़ा थोड़ा आइडिया है तो आप आंसर दे सकते हो। तो thank you, thank you very much for discussion.